ओईली तवचा दिन भर में बहुत चिपचिपी हो जाती है। इसलिए हम ले आए है कुछ एफेक्टिव नुस्के जो आपकी तवचा को मैट दिखने में मदद करेंगे और आपके मेकप को पिखलने से बचाएंगे। अगर आप टोनर का इस्तमाल नहीं कर रहे तो इससे आपकी तवचा को नुकसान हो सकता है। क्लेंजिंग के बाद टोनर का स्किन केर रूटीन में एक बहुत ही ज़रूरी हिस्सा है। फेस वच के बाद टोचा में खिचाव महसूस होना इसका मतलब आपको टोनर की सकत ज़रूरत है। टोनर में मौजूद आंटी ओक्सिदेंस आपकी तोचा को नमी देते हैं और पिएच लेविल को बालन्स करते हैं। तोचा को रोजाना मौशुराइस करना बहुत ज़रूरी होता है। फिर भले ही आपकी तोचा ओईली क्यों ना हो। अगर आप चहरे और शरीर को मौशुराइस नहीं करते तो आपकी तोचा इसकी कमी पूरी करने के लिए ज़रूरत से ज़ादा ओईल प्रड्यूस करेगी। और अगर आपको स्किन केर रूटीन में प्राकृतिक इंग्रीडिन्स इस्तमाल करना पसंद है तो ये दो इंग्रीडिन्स वाला लाइट वेट मौशुराइजर ज़रूर ट्राय करें। अलोवरा जेल और थोड़ा सा गुलाब जल मिक्स करें। टोनर के बाद इसे दिन में दो बार लगाकर अपने चहरे पर मसाज करें। अलोवरा त्वचा को ओईली बनाए बगएर नमी देगा और गुलाब जल अतिरिक तेल के प्रोडाक्शन को कम करेगा। ओली त्वचा को रोजाना स्पेशल देख भाल की जरूरत होती है। और इसलिए अपने दिन की शुरुवात ऐसे सोप से करें जो आपके स्किन टाइप के लिए ही बना हो। एक ऐसा क्लेंजर चुने जो आपके स्किन टाइप को सूट करें। या खुदी एक बना ले। एक ओपेक वाइट सोप बेस लेकर छोटे हिस्सों में काटे। 30 सेकेंड्स तक या पूरी तरह पिगलने तक इसे माइक्रोवेफ करें। पिगले हुए सोप में दो चम्मच बारीग पिसे हुए चावल डाले। इसमें लगभग 7-8 बून Tea Tree Essential Oil डाले और अच्छे से मिक्स कर ले। मिक्षर को अपने पसंद के मोल में डाले। और अगर सर्फिस पे बबल्स नजर आए तो इस पर रबिंग आलकोहॉल छिड़के। इससे बुल-बुले गायव हो जाएंगे। पिसे हुए चावल इनके तेल सोखने के गुन के लिए जाने जाते हैं। और Tea Tree Essential Oil मुहासो वाले बैक्टिरिया से लड़ते हैं। मिक्षर को सेट होने के लिए थोड़ा समय दे। अब दूसरी लेयर के लिए एक लेयर सोब बेस लेकर छोटे हिस्सों में काटे। और 30 सेकंड तक पिगलाएं। अब करीब 8 चमच अक्टिवेटेड चाकूल पाउडर डाले और साथी 10 से 12 बून Tea Tree Essential Oil मिक्स करें। अक्टिवेटेड चाकूल और Tea Tree Essential Oil की जोड़ी त्वचा को डीटॉक्सिफाई करने और सारी गंदगी निकालने में मदद करेगी। अच्छे से मिलाएं और पहला वाला प्रोसेस दोहराएं। सेट हो जाने के बाद मोल्ड से निकाल कर इकुल हिस्सों में काट ले। और लीजे आपका डेली ओईली स्किन फिक्स तैयार है। अगर आपको प्राक्रितिक तत्व पसंद है तो इस DIY के मदद से जादा सीबम प्रोडक्शन की वज़े से होने वाले मुहासों को रोके। लसन की दो कलियों को पीस ले और इस पर थोड़ा सा कुलाब चल डाले। इसे अफेक्टर्ड एरियास पर लगाए और जल्द ही आप अपनी स्किन हीलिंग प्रोसेस में पतलाब देख पाएंगे। लसन के अंटी इंफ्लामिटोरिक गुन तवचा को शांत करते हैं और हेल्दी बनाते हैं जिससे मुहासे दूर करना आसान हो जाता है। गुलाब चल तवचा को रूखे होने से बचाता है। तवचा को नमी देकर निखार पाना चाते हैं। पेश है ये DIY जो आपको टैन निकालने और नमी और निखार देने में मदद करेगा। एक आइस ट्री में दूट डाले और जमने दे। दूट की आइस क्यूब्स लेकर अपने चहरे और गले पर करीब 3-4 मिनिट तक मसाज करें। अब सौमयता से अपने चहरे पर छोटे सर्कुलर मोशन्स में मसाज करें। और अगली सुभा अपनी तवचा में नया सा निखार देखें। जादा सीबम का प्रोडक्शन तवचा को ओईली बनाता है, पोर्स को बन कर देता है और मोहासे देता है। इसलिए दिन भर अपने चहरे से अतिरिक्त ओईल हटाने के लिए हमेशा अपने पास प्लॉटिंग शीट्स रखें। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये चहरे से अतिरिक तेल को सोग कर मैट टेक्शर देते हैं और पोर्स को क्लॉग होने से रोकते हैं। अगर आप उन लाल मोहासों से परेशान हैं, तो ये शांदार डियाइवाई आपकी मदद करेगा। थोड़ी सी ग्रीन टी की पतिया ले और जरा से गरम पानी से कीला करें। थंड़क के लिए थोड़ा आलोवेरा लेकर मिक्स करें। ग्रीन टी एक शक्तिशाली आंटि आक्सिडेंट है जो पफिनेस जिद्धी मोहासे और उनके निशान को कम करता है। ये मिक्षर उन सूजे हुए बिंपल्स को शान्त करेगा जो मेकप से भी कवर नहीं हो सकते। ये आसान नुसके चहरे और शरीर से अतिरिक तॉयल को कम करने में मदद करेंगे और मोहासों से भी छुटकारा दिलाएंगे। अंतिल नेक्स ताम स्टे तुने और स्टे ग्लामरिस।